Hello and welcome to Achiever's Hive dear learners of class 12। Chapter चल रहा है self and personality. अब तक हमने Personality के बहुत सारे अप्रोचेस को स्टडी कर लिया है, जिसमें कि type approach, trait approach, psychodynamics, neo Freudian approaches, और आज हम बात करेंगे इन दो अप्रोचेस के बारे में जो कि हैं behavioural approach and cultural approach. तो इस वीडियो की आज हम स्टार्टिंग करेंगे, छोटा सा वीडियो रहेगा, ज़्यादा लंबा एक्सप्लेनेशन नहीं होगा, और एक बहुत अच्छे थॉट के साथ हम शुरुआत करेंगे जो कि कल्चर से जुड़ा है, क्योंकि आज कल्चरल अप्रोच पर फोकस भी रहेगा। तो let's know that every man's ability may be strengthened और इंक्रीज्ड बाय कल्चर। हमारी Personality को शेप करने में ऑफकोर्स कल्चर का एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन होता है। इस थॉट को एक्चुअली आज हम समझेंगे कि कैसे होता है ये। तो चलिए आज की वीडियो की क्विकली शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप शुरुआत से इस चैनल को सपोर्ट करते आ रहे हैं तो इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखिएगा। तो चलिए बिहेवियरल अप्रोच से हम स्टार्टिंग करेंगे। बिहेवियरल अप्रोच क्या है? ये अप्रोच, सबसे पहली बात तो ये जो अप्रोच है ये बिहेवियर पर फोकस करती है। जैसा कि नाम है behavioural approach, cultural approach culture पे फोकस करती है, उसी तरीके से बिहेवियरल अप्रोच जो है वो बिहेवियर पे फोकस करती है। ये अप्रोच क्रिएट की गई थी बिहेवियरिज्म के टाइम पे। I hope you are clear with the term behaviourism. Behaviourism वो इज्म यानी वो एरा थी बिहेवियरिज्म जिसमें, जिसमें बात की गई थी कि जो बिहेवियर होता है वो डोमिनेटिंग फैक्टर होता है। अब वो हर तरीके से डोमिनेटिंग होगा। जैसे अगर हमें किसी पर्सन के इंटेलिजेंस को मेजर करना है तो हम उसके बिहेवियर को ऑब्जर्व करते हैं। Personality के केस में भी हम किसी पर्सन के बिहेवियर के थ्रू ही उसकी Personality का असेसमेंट करते हैं। ये जो अप्रोच है that gives importance to the here and now instead of the past और फ्यूचर। पास्ट में क्या हुआ, फ्यूचर में क्या होगा, अ, किसी पर्सन के अंदर क्या है, इन सबको डिस्कार्ड करती है और उन चीज़ों की बात करती है जो सामने से नज़र आती हैं, क्योंकि बिहेवियर हमेशा सामने से नज़र आने वाली चीज़ है। This approach was completely different from the psychodynamic approach. इससे पहले जो आप पढ़कर आए थे, क्योंकि उसमें तो बहुत अलग बातें थी, हमारे अंदर ही एक एनवायरनमेंट था जिसको हम स्टडी करते थे, लेकिन बिहेवियरल अप्रोच जो है हमारे बाहर के एनवायरनमेंट की बात करती है और साथ ही साथ इंटरेक्शन की बात करती है स्टिमुलस और उस एनवायरनमेंट का, मतलब हमारे एनवायरनमेंट और स्टिमुलस के बीच में होने वाले इंटरेक्शन की भी बात करती है। ये कहते हैं कि जो स्ट्रक्चरल यूनिट है Personality की, उसे हम रिस्पॉन्स कहते हैं। अगर हम रिस्पॉन्स ना दें, सोच के देखिए इस बात को, अगर हम रिस्पॉन्ड ही ना करें तो क्या सामने वाला पर्सन हमारे बिहेवियर को स्टडी कर पाएगा, अंडरस्टैंड कर पाएगा? वो अजम्पशन कितने भी बना ले, लेकिन वो एक जो उसके माइंड को कहना चाहिए कि उसके माइंड के हिसाब से एक्यूरेट स्टडी होनी चाहिए, वो, वो नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए रिस्पॉन्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि यही हमारे बिहेवियर को डिफाइन करता है। तो हमें इस खास तौर से वैसे भी ध्यान देना चाहिए कि हम किस तरह के का रिस्पॉन्स सामने वाले को दे रहे हैं, क्योंकि उसी से हमारे बिहेवियर का जजमेंट होता है। ओके, तो ये एम्फेसिस करता है ऑन स्टिमुलस रिस्पॉन्स रीइंफोर्समेंट पर, और इसके अंदर आने वाली कुछ की थ्योरीज हैं बिहेवियरल अप्रोच की, जिनको आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ भी चुके हैं। ये सभी जो थ्योरीज हैं आप पढ़ चुके हैं। अगर आप एल्बर्ट बंडूरा की थ्योरी सोशल लर्निंग को ज़्यादा आपने नहीं पढ़ा होगा तो वो अब आपको आगे पढ़ने को मिलेगी। ओके, तो ये थ्योरीज के नाम हैं। कई बच्चे क्लास ट्वेल्थ में पूछते हैं एग्जाम के टाइम में, मैम क्या ये थ्योरीज एग्जाम में आएंगी? बिल्कुल नहीं, क्लास ट्वेल्थ में ये थ्योरीज एग्जाम में नहीं आएंगी। यहाँ इनका सिर्फ जिक्र है कि ये बिहेवियरल अप्रोच में आती हैं।
और बात करते हैं कि बिहेवियरल अप्रोच में क्या-क्या चीज़ें हैं। Behavioural approach to personality does not give importance to the internal dynamics of behaviour. ये एक इंपॉर्टेंट बात है कि इंटरनल डायनामिक्स को नहीं फोकस करती, जो चीज़ें बाहर से नजर आती हैं हमारे बिहेवियर में उस पर फोकस करती है। दूसरी बात, it ignores the mental processes that are involved in learning, unlike the cognitive approach who views these processes as important. ये मेंटल प्रोसेसेस को भी फोकस नहीं करती, क्योंकि मेंटल प्रोसेसेस तो हमारे अंदर होते हैं ना। ये अलग बात है कि उन मेंटल प्रोसेसेस की वजह से ही हमारा बिहेवियर नज़र आता है, लेकिन ये ये कहते हैं कि भाई जो चीज़ें बाहर से नज़र आएंगी वही इंपॉर्टेंट है। बिहेवियरल अप्रोच के according people can only learn as a result of their experiences. इनका ये कहना है जैसे जैसे एक्सपीरियंसेस आपके पास होंगे उसी हिसाब से आप लर्निंग करते हैं। It provides strong argument for the nurture side of the nature nurture debate. मतलब नेचर नर्चर में ये नर्चर को सपोर्ट करती है, यानी एनवायरनमेंट को सपोर्ट करती है। The approach has provided a number of practical applications and techniques. बहुत सारी टेक्निक बनाई है, जैसे रीइंफोर्समेंट आपने सुना है, रिवॉर्ड सुना है, पनिशमेंट सुना है, ये सब कुछ इसी अप्रोच से निकला है। It rejects the possible role of biological factor in human behaviour unlike the bio, जो भी दूसरी अप्रोच है, चाहे वो बायोलॉजिकल फैक्टर से रिलेटेड हो, जेनेटिक हो, अनकॉन्शियस की हो, सबको ये रिजेक्ट कर देती है। Okay, behaviourist view humans as passive learners unlike humanistic psychologist who view humans as an active agents, जो कि able to control and determine their own development. मतलब जब हम ह्यूमनिस्टिक अप्रोच पढ़ेंगे, जो आपने भी पढ़ी नहीं है, तो उसमें हम क्या नोटिस करते हैं कि जो ह्यूमन बीइंग होते हैं वो एक एक्टिव एजेंट होते हैं और अपना अपग्रेडेशन के लिए वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। लेकिन यहाँ पर बिहेवियरल अप्रोच में ये चीज़ भी डिस्कार्ड कर दी जाती है। तो ये था behavioural approach, simple and sorted. आते हैं कल्चरल अप्रोच की तरफ। कल्चरल अप्रोच ये कहती है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट, अ, रिलेटेड है। हम क्लास इलेवेंथ में जब आपको कल्चर वाला पॉइंट पढ़ाते हैं चैप्टर 3 में, जो लास्ट में आता है, जहाँ पे एनकल्चरेशन, अकल्चरेशन, ये सब चीज़ें आप पढ़ते हैं, वहाँ पर आप जानते हैं कि कल्चर क्या होता है। कल्चर वो एटमॉस्फेयर होता है जिसमें हम सर्वाइव करते हैं, और इस एटमॉस्फेयर में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कि the culture in which you live is one of the most important environmental factor that shapes your personality. मैंने अक्सर अपने वीडियोज़ में बात कही है कि कल्चर वो तो होता ही है जिसमें हमारे वैल्यूज़ होते हैं, जिसमें हमारे, अ, एथिक्स होते हैं, मॉरल्स होते हैं, ये सब तो हमारा कल्चर होता ही है। लेकिन एक कल्चर वो भी होता है जो हम, जो हम हमारे आसपास होता है, मतलब हमारा एनवायरनमेंट भी हमारा कल्चर ही होता है। इसमें जो टर्म है culture refers to all the belief, custom, art and tradition of a particular society. Culture is transmitted to people through language as well as through the modelling of cultural acceptability and non acceptable behaviour. Language के थ्रू तो कल्चर ट्रांसमिट होता ही है, राइट? उसके अलावा ऑब्जर्वेशन के थ्रू भी होता है। हम दूसरों को देखते हैं, सीखते हैं और सीखने के साथ साथ हम उस कल्चर में धीरे धीरे अडॉप्ट करने लगते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम पूरा अडॉप्ट कर लें, लेकिन उसको एक्सेप्ट करने लगते हैं मेंटली।
With these ideas in mind, personality psychologists have become interested in the role of culture in understanding personality. This approach explains personality in terms of individual ecology and cultural environment. ये एक important point है कि ये जो अप्रोच है वो कैसे समझती है किसी भी Personality को, इंडिविजुअल इकोलॉजी और कल्चरल एनवायरनमेंट दोनों के साथ कनेक्ट करती है। Individual personality is determined group economic maintenance system. ये टर्म क्या है ये मैं आपको समझा देती हूँ। ग्रुप इकोनॉमिक मेंटेनेंस सिस्टम का मतलब ये होता है कि हर पर्सन के का एक लाइफस्टाइल होता है, वो उसके इकोनॉमिक मेंटेनेंस सिस्टम से डिसाइड होता है या डिफाइन होता है। जिस तरह के का भी आप लाइफस्टाइल जी रहे हैं उसके पीछे आपकी इकोनॉमिक सेटअप बैकग्राउंड की बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस होती है। ओके, तो वही चीज़ ये कहते हैं कि किसी भी पर्सन की जो Personality है वो इस चीज़ से भी डिफाइन होती है। Personality is very much influenced by climate conditions, availability of food, availability of employment, इन सबसे भी होती है। ये सब क्या है, जो भी जिस चीज़ों की भी यहाँ पे बात हो रही है ना कि इससे भी इन्फ्लुएंस्ड होती है, दूसरे पॉइंट से भी इन्फ्लुएंस्ड होती है, मतलब ये सब चीज़ें हमारे कल्चर का पार्ट है। मैंने भी आपको बताया था कि culture is not just the belief, the values that we have, it is so much more. Culture में सभी कुछ आ जाता है। The economic maintenance system determines people's economic activities, settlement pattern, social structure, division of labor and other feature like child rearing practices. Economic maintenance system में पर्सन के लाइफस्टाइल से जुड़े हुए हर वो एस्पेक्ट आता है जिससे उसका इकोनॉमिक स्टेटस डिफाइन होता है। Individual psychophysical system, skills, behavioral styles and value priorities are determined by the rituals, ceremonies, religious practices, art, games, etc. People develop various personality qualities in an attempt to adapt to the ecological and cultural feature of group life. जिस पर्सन, जो पर्सन जैसे भी, अ, एनवायरनमेंट में रहता है उसके अंदर वैसे ही Personality क्वालिटीज़ आ जाती हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, जो पहाड़ों की लाइफ होती है वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होती है। लोग जिस इकोलॉजिकल सिस्टम में रहते हैं उन्हें पता है कि हमें 2 किलोमीटर, 4 किलोमीटर, कभी-कभी तो इससे भी बहुत ज़्यादा उन लोगों को पैदल चलना है। उन्हें पता है कि हमें तो रहना ही ऐसे है, तो उस इकोलॉजिकल सिस्टम के ही हिसाब से उनकी Personality की क्वालिटीज़ डेवलप हो गई हैं कि उनके अंदर स्टैमिना ज़्यादा है, उनके अंदर करेज ज़्यादा है। वो उन्हें पता होता है कि हमें कई बार जंगलों को भी पार करके निकलना पड़ेगा, वो डरते नहीं हैं, है ना, वो बहुत ज़्यादा, अ, करेजियस हो जाते हैं। तो उनकी Personality की क्वालिटीज़ उनके अप-, जो भी उनके कल्चरल फीचर्स हैं, इकोलॉजिकल फीचर्स हैं, उसके हिसाब से शेप ऑटोमेटिकली हो जाती है। इसके हिसाब से हम अगर बात करें तो दो डिफरेंट टाइप के कल्चर्स हमने यहाँ की स्टडी में इंक्लूड किए गए हैं। ऐसे तो बहुत सारे होते हैं, दे, दे आर काउंटलेस, लेकिन दो को इंक्लूड किया गया है आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताने के लिए। सबसे पहले बिरहोर सोसाइटी का एग्जाम्पल लिया गया है। Children of this society are allowed from an early age to move on into the forest and learn hunting and gathering skills independently. आप ये सोच के देखिए कि आपकी फैमिली में या आप खुद भी जाना चाहेंगे कि बहुत छोटे होंगे तो क्या आपके पेरेंट्स आपको भेजेंगे, लेकिन बिरहोर सोसाइटी के जो लोग होते हैं they allow their children to go to the forest and learn hunting and gathering skills, ये सब चीज़ें सीखने के लिए independently. Thus children from this society get freedom, autonomy, achievement oriented, childhood. इस तरीके का उनका, आप उनकी Personality वैसी तो डेवलप होगी जैसा उन्हें एक्सपोजर मिलेगा, और उनको तो इस तरीके का एक्सपोजर मिलता है बिरहोर सोसाइटी के बच्चों को। एग्रीकल्चरल सोसाइटी की अगर हम बात करें, जिसको हम कहते हैं ना कि जो फार्मर्स की लाइफ होती है, इस टाइप के जो socialise to be obedient to elders, nurturing to youngsters and responsible to their duties. ये जो बच्चे होते हैं एग्रीकल्चरल सोसाइटीज़ के, अगर आप गाँव में जाकर देखेंगे तो ये बच्चे तो आपको बहुत आसानी से मिल भी जाएंगे, बिरहोर सोसाइटी के भले ही ना मिले। तो ये बच्चे जो होते हैं, इनके पेरेंट्स खेतों में जाते हैं, काम करते हैं, ये इतनी कम उम्र से इतने रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि अपने से छोटे भाई बहनों को, खुद भी बहुत छोटे होते हैं लेकिन अपने से छोटे भाई बहनों को देख लेते हैं, इसके अलावा खेतों में भी काम कर लेते हैं, धूप में भी काम कर लेते हैं और खाना बनाना भी जानते होते हैं। तो ये सारे जो ब-, इस तरीके के बच्चे होते हैं वो अपने कल्चरल एनवायरनमेंट की वजह से इस तरह के बच्चे हो जाते हैं। It tries to comprehend personality in relation to features of the ecological cultural environment, climate condition. मतलब जैसा इन्हें मिलता है, जिस तरीके का एनवायरनमेंट इन्हें मिलता है, उसी तरीके का ये बिहेवियर भी दिखाते हैं अपनी Personality के थ्रू। ओके, तो this was about cultural and behavioural approaches जो, अ, शॉर्ट में पूछी जाती हैं। ये लॉन्ग का क्वेश्चन नहीं होता है क्योंकि ये जो चैप्टर है इसमें से लॉन्ग में आने के लिए इतने वेराइटी ऑफ टॉपिक्स हैं कि इन्हें तो कोई लॉन्ग में नहीं पूछता है। तो ये शॉर्ट के टॉपिक्स हैं और शॉर्ट ही कॉन्टेंट मैंने रखा है जिससे कि आपको जब आप आंसर्स लिखना चाहें तो ये कंटेंट ईजिली यूज़ कर सकें। तो पीडीएफ रिसीव करना मत भूलिएगा हमारे WhatsApp group से, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं तो, और अगर पहले से बने हुए हैं तो इसी तरह अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। I will see you soon in the next part of the chapter, जिसमें हम बात करेंगे आगे ह्यूमनिस्टिक अप्रोच और बहुत सारी चीज़ों के बारे में। तो चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.